नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जिस तरीके से बिहार में भरभरा करके पुल गंगा नदी में गिर गई है, तो इसको लेकर के लगातार CBI जांच की मांग की जा रही है। तो वहीं दूसरी ओर राज्य के उप मुख्यमंत्री tejashwi यादव का बेतुका बयान सामने आया है। उनका कहना है कि CBI जांच से क्या होगा। साथ ही उन्होंने ये तक कह दिया है कि CBI वाले इंजीनियर थोड़ी ना है कि इस मामले में हम उनसे जांच करवाएंगे। तो वहीं दूसरी ओर देखने को मिल रहा है कि prashant kishor ने nitish kumar और उनकी विपक्षी एकता को लेकर के बड़ा बयान दे दिया है। उन्होंने ये कह दिया है कि nitish kumar की हालत अंधों में काना राजा वाली है। साथ ही उन्होंने उनके विपक्षी एकता पर तंज कसते हुए ये कह दिया कि nitish kumar आज अपने इर्द गिर्द सब बेवकूफ लोगों को बैठाए हुए हैं। आपको बता दें, दरअसल बिहार के भागलपुर के सुल्तानगंज अगुवानी पुल का एक बड़ा हिस्सा रविवार को ध्वस्त हो गया। पुल के जलमग्न होने पर बिहार की सियासत में भी उफान देखने को मिल रहा है। पुल के भरभरा करके गिरने के बाद बिहार में खूब बयानबाजी का सिलसिला भी लगातार जारी है। बिहार के सीएम nitish kumar ने मामले की जांच के आदेश पथ निर्माण विभाग के अपर मुख्य सचिव को दे दिया है, लेकिन बीजेपी ने मामले की जांच के लिए हाईकोर्ट की सिटिंग जज या CBI से कराने की मांग की है। वहीं JDU के दो विधायक ने भी स्वतंत्र जांच की मांग की है। बता दें कि इधर CBI जांच की मांग पर tejashwi यादव ने तंज कस दिया है। तेजस्वी का कहना है कि CBI वाले इंजीनियर थोड़ी ना है जो कि उनसे जांच करवाएं। बिहार के उप मुख्यमंत्री और पथ निर्माण मंत्री tejashwi यादव ने कहा है कि इस मामले को लेकर कौन क्या बोलता है उन्हें उससे कोई मतलब नहीं है। tejashwi यादव ने कहा कि पुल के ध्वस्त होने के बाद इसकी जांच हम लोग करवा रहे हैं। हम लोगों ने आईआईटी रुड़की को इस मामले की जांच करने के लिए कहा है। पहले भी आईआईटी रुड़की ने इस मामले की जांच रिपोर्ट दी थी। इस मामले की जांच इंजीनियर करेंगे, CBI वाले इंजीनियर तो है नहीं कि हम उनसे जांच करवाएंगे। बता दें कि जिस तरीके से tejashwi यादव ने यह बयान दिया है, इसकी तमाम लोग सोशल मीडिया पर निंदा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि एक राज्य के उप मुख्यमंत्री के द्वारा इस तरीके की बयानबाजी काफी ज्यादा अशोभनीय है। बता दें कि तेजस्वी ने कहा कि पहली बार जब पुल टूटकर गिरा था तब मैंने ही इस मामले को उठाया था। तब उस समय के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने जांच के आदेश दिए थे। इसके बाद उसका रिपोर्ट भी सामने आया था। tejashwi यादव ने कहा कि पुल की गुणवत्ता को लेकर मुझे पहले से संदेह था, इसके बाद हमने जांच के आदेश दिए हैं। अब आईआईटी रुड़की की रिपोर्ट आने के बाद एक बार फिर नए सिरे से पुल का निर्माण होगा। आपको बता दें कि जिस तरीके से ये जो पुल भरभरा करके गंगा नदी में गिरा है, ये कोई पहला वाक्य नहीं है जब ये पुल गिरा हो। बता दें कि इससे पहले भी यही पुल गिर चुका है, लेकिन इसके बावजूद जो भ्रष्टाचार को लेकर के कवायद जारी है बिहार में, उसका नतीजा एक बार फिर से देखने को मिलता है। और जब पुल का 80% काम हो गया होता है तब एक बार फिर से ये पूरा का पूरा जो पुल है वो गंगा में समा जाता है। बता दें कि पूरी तरीके से भ्रष्टाचार में लिप्त इस परियोजना पर खुद JDU विधायक संजीव कुमार ने 15 मार्च 2023 को विधानसभा में विस्तृत तथ्य रखे थे और उन्होंने बाकायदा ये कहा था कि जो पिलर्स हैं पुल के उनमें क्रैक आ रहे हैं और इसकी काफी ज्यादा फुटेज भी मैंने देखी है। तो साथ ही उन्होंने यह आग्रह किया था कि बिहार सरकार को इसकी जांच की जानी चाहिए ताकि भविष्य में ऐसी कोई घटना ना हो जिससे कि यह पुल ध्वस्त हो जाए। बता दें उस वक्त बिहार के उप मुख्यमंत्री tejashwi यादव ने संसद में ही उचित कार्रवाई का आश्वासन भी दिया था, इसके बावजूद ये पुल ध्वस्त हो गया है। अब जब ये कहा जा रहा है कि इसकी जांच CBI से करवाई जानी चाहिए, तब tejashwi यादव ये कहते हैं कि CBI कोई इंजीनियर थोड़ी ना है जो कि उनसे जांच करवा दे हम। तो इस तरीके के स्टेटमेंट लगातार tejashwi यादव के द्वारा दिए जा रहे हैं। तो वहीं दूसरी ओर अगर हम उन्हीं के भाई तेज प्रताप यादव की करें तो उन्होंने तो एक और बेतुका बयान दिया। उनका कहना है कि हम पुल का निर्माण करवाते हैं और बीजेपी इसे गिरा देती है। फिलहाल दूसरी खबर की बात की जाए तो चुनावी रणनीतिकार prashant kishor बीते साल 2 अक्टूबर से बिहार के विभिन्न जिलों में जन सुराज पदयात्रा कर रहे हैं। अभी समस्तीपुर में स्वास्थ्य कारणों की वजह से उनकी पदयात्रा स्थगित है। इसके बावजूद वो बिहार की राजनीति में काफी ज्यादा सक्रिय हैं। मंगलवार को उन्होंने लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर सीएम nitish kumar पर बड़ा हमला बोल दिया। उन्होंने कहा कि nitish kumar पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, मगर आज उनकी हालत अंधों में काना राजा वाली है। nitish kumar बिहार में एकमात्र पढ़े लिखे व्यक्ति हैं और इस बात का भ्रम उनको हो गया है कि मैं ही सब कुछ जानता हूं, मुझे ही सब कुछ मालूम है। बता दें कि prashant kishor ने कहा है कि nitish kumar आज अपने इर्द गिर्द सब बेवकूफ लोगों को बैठाए हुए हैं। आज बिहार में ऐसे भी नेता हैं जिनको नाम तक लिखना नहीं आता और वही nitish kumar को नाम लिखना आता है तो लोगों को लगता है कि वो बहुत बड़े विद्वान आदमी हैं। बिहार में नेता ऐसे ही बनता आया है जो शर्ट के ऊपर गंजी पहनता हो और अपने को जमीनी नेता कहलवाने का दावा करता हो। आज nitish kumar गंजी के ऊपर शर्ट पहन रहे हैं तो सबको लग रहा है कि वो विद्वान आदमी हैं। बता दें चुनावी रणनीतिकार prashant kishor ने कहा कि nitish kumar पढ़े लिखे व्यक्ति हो सकते हैं, लेकिन वो बिहार के एकमात्र पढ़े लिखे व्यक्ति नहीं हैं। आज nitish kumar से ज्यादा पढ़ा लिखा और समझदार हजारों की संख्या में लोग बिहार में मौजूद हैं। आज बिहार देश का सबसे गरीब राज्य है और nitish kumar का अहंकार है कि देश में सबसे बड़े हैं।
बिहार सबसे फिसड्डी और बात ऐसे करते हैं जैसे सब कुछ उन्होंने ही कर दिया हो। वहीं दूसरी ओर prashant kishor ने महागठबंधन पर भी जोरदार हमला बोलते हुए ये कहा है कि आज आरजेडी का एमपी जीरो है, लेकिन प्रधानमंत्री से नीचे बात ही नहीं करते हैं। आज भारत का प्रधानमंत्री कौन होगा वो ये तय कर रहे हैं। देश में बिहार सबसे गरीब और फिसड्डी है और nitish kumar बात ऐसे करेंगे जैसे उन्होंने बिहार को अमेरिका बना दिया हो। आपको बता दें कि जिस तरीके से लगातार nitish kumar इस वक्त विपक्षी एकता की कवायद में जुटे हुए हैं, तमाम विपक्षी दलों के नेताओं के साथ वो मुलाकात कर रहे हैं। पहले उन्होंने Arvind Kejriwal से मुलाकात की, Rahul Gandhi, ममता बनर्जी, अखिलेश यादव और इसके बाद उन्होंने तमाम लीडर्स से मुलाकात की है। ऐसे में कहा यह जा रहा है कि क्या वाकई में nitish kumar विपक्ष को एकजुट कर पाएंगे, क्योंकि देखने को मिल रहा है कि अभी से Congress पार्टी जो है वो किनारा करती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जहां पटना में विपक्षी दलों की मीटिंग होने वाली थी वहां से Congress पार्टी ने किनारा कर लिया था और उनका कहना था कि वो शामिल नहीं होंगे इस मीटिंग में, जिसके बाद इस मीटिंग की डेट को आगे के लिए पोस्टपोन कर दिया गया। लेकिन जिस तरीके से खबरें सामने आ रही है तमाम चीजों को लेकर के prashant kishor भी तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं और उन्होंने सीधे तौर पर यह कहा है कि nitish kumar की जो स्थिति है आज के टाइम पे वो ऐसी है जैसे अंधों में काना राजा वाली उनके हालात हो गए हैं। उन्हें लगता है कि उन्हें सब कुछ पता है और इसी भ्रम में है वो कि वो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और तमाम जो बातें हैं, तमाम जो जानकारी है सब उन्हें ही पता है। ऐसा वो वाक्य हर बार करने की कोशिश करते हैं। तो वहीं अगर हम बात बिहार के उप मुख्यमंत्री tejashwi यादव की करें तो उनका जो बेतुका बयान सामने आया है कि पुल के ध्वस्तीकरण की जांच हम CBI को कैसे दे सकते हैं, CBI इंजीनियर थोड़ी ना है जो कि इस मामले की जांच करेगी। यहाँ पर इस तरीके से बयानबाजी करते हुए tejashwi यादव नजर आ रहे हैं। तमाम बड़े बड़े केसेस हुए हैं जिसको कि CBI ने इन्वेस्टिगेट किया है, इसके बावजूद tejashwi यादव इस तरीके से बयान CBI को लेकर के करते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।